हेलौ गूध मॉर्णिंग मेरे वैल्ग को सोच रहेंगे स्बस्ट सुबह क्या करें। स्बस्ट नो to come quicklyермarnos करने समय क्या कि या फोल करने की काping करने से कैसे स्थ मेरे वह विए धाणि करें। दूचार पोदे मैंने कटिंग कर दिया बाके जो हुई दिरे-दिरे कर रहे हूं गुलाप का जो पोदा होता है जब फूल हो जाता है तो मैं उसी टाइम जब फूल तोड़ती हूं तो कट कर देती हूं ताकि मुझे जी रहता और बहुत आसान भी हो जाता है क्योंकि 78 का पो फ्लॉावर होंगे ंप्ए एक दो तीन-चार कलिया हुआ है। इनचार फूल होगा इसमे और यह दो के मैंने तो जितना कटिंग के देखे बीच से ही आ रहा है कितना अच्छे से चोटा सा डाले निकल रहा है ये कटिंग जितना कटिंग करेंगे रूज का तो उतना ही अच्छा गुरू करेगा ये तो अभी में ये जो फोधे में मेली पक लग चुका है तो उसका ये दबाई में चड़क दूंगी कि इस दो पर्ट लिया है ये वह जो मैं लाए थी जेड प्लान तो इसके अंदर निकाल के मैं इसके अंदर लगाओंगी तक ही अंच्छा से घ्रू कर सके हैं शोटा सा है ये अंच्छा से ही रूओ पोट चेंज करना पड़ेगा तू बड़ा वाला पोट है इसी में से मिट्टी निकल के मैं इसी में डालूंगी निकालूंगी कैसे पूड़ासा नीमी खर ली इसके अंदर से जो मिट्टी निकला है मैं इसी में डाल दिया है और ये पूड़ासा नीमी खर ली अब अलवाल पोधर लगांगे ईसको एक से मिक्स कर देंगे आई आँ यह मैंने जैड़ प्लांट इसमें लगा दिया और इसमें बहुत असरे मैंने मुनी प्लांट लगाया है ये ग्रू करेगा अच्छे से ग्रू करेगा सारा हईबिसकस आया है बहुत सारे मैं सुभे ही तूड लिया था पुजा करने के लिए सब्सक्राइब लगा सब्सक्राइब बहुत सब्सक्राइब पूल बन यहैं कैपो देख रखना पड़ता हैं पंदरा दिन में ईक बार में का कटिंग करती हूं जैसे रूज हो गया रूज का तो कटट tuba बहुत जबूल करेंगे उतना ही इतना ही फूल हुक्वा एक दो जितना बाइज तो नबाद पूल एक आँ तोड़के क्टिंग करना हो यहां साग कुल पावड़े बालखिय में बह पाफिया कर दोष दूछाब डर टुछाब या चिटी जर्टी उसमें थोड़ा सा नीम का ओएल जो नर्सरी में में मिलता है तो मैं नर्सरी से लाती हूं नीम का ओएल उसे दूचाब ड्रब्स डाल के मिला के ज्यादा छीडिंगा पानी लेती हूं अब दूचार ड्रॉप डाल के जू निंका वाटन ओयल है तो मिला के स्प्रेय करने से पोधे में तो पोधे में लगा दिया है तो तो दूप में डाला है तो फिर घर में लेंगे जो जड़ा ज्यादा दूप बोक्र लखो जाएगा तो उसी लिए थोड़ा ज्यादा मिसी दूप में नहीं है बारिश शुरू हो गया है करना प़ुद्य के पलखते किचिन में लउंच बनाएंगे पर बनाने के बहुत यमी लगता है उसाब रूटी चपाती जिसके साथ आप खा सकते लेकिन हम जादा तर चाबल के सद खाने पसंद करते हैं तो सब्जी बनाड़े के लिए मुझे के जर्में जाना पड़ेगा आप लोग भी मेरे साथ कीचन में चलिए यहाँ पर मैं पालग का सब्जी बनाओगी यह मैंने पालग को अच्छा से काट के धूलिया चुटे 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 मैंने काट लिया है पालग को और यह आलू और यह है आलपी और बेगन मैं इसे दे के बनाओगी पालग का सब्जी कि यह जो अर्बी घोड़ा सावल घट करके बनेंगे नहीं तो यह गेगा थोड़ा सावल करने से गलापन चला जाएगा और इसको हल्कास ही प्राइक प्राइकर करने से अर्भी नहीं पके miećका मैं स्कूइज तो सब सब्सक्राइब है Ooh विजए दblesुप्रूकि-नकारी pm में लिए 600 लेसुन की करिब तो अब इसके पैस्ट बना लेंगे तो इसने दाल देंगे, यह तो इसमें दाल देंगे, यह तरह बेगन ने काट के रख़ी है जिह वना धना देगे, यह जो पैस्ट है आग इसमें जाल देंगे सल्चीमी तब डालदेंगे। पलक हो गया अर्भी, तो इसमें हम डाल देमे के पलक कर देंगे, पांट-Dस मिनट के लिए क्टेशन पालक और आर्बी का सब्जी हो गया है रिस पूला निकल देंगे काड़ाी गरम हो गया है इसमें डालेंगे सब्जा रहां पालक का जू में सब्जी बना रहे हूं यहां पर मेरा दाल भी बन करें दिया है इसमें डालेंगे जीरा ने दिया है दूरेयर चिली और यह प्याज मैंने एक बड़ा साइज का प्याज दिया है प्याज हो गया तो यह का प्यों दाल देंगे इसके अंदर एक छोटा टमेटो मेंने लिया है चोटा सब्सक्राइब इसमें पोड़ा बेंगर यह पिल ली एक तोड़ा साइब यह हो गया है तब इसम दाल देंगे जू पालक मैंने दूसरे चुले में हटा दिया है तो इधर मैंने तावा चड़ा दिया है इधर में बनाओंगी एक अमलेट तो अजबन भी आ चुके खाने के लिए इसलिए जल्दी अलुमें तूनों ही इस्तमाल करना है दोनों हाथ तो चलिए महीं हम यह बन के रड़ी यह देखिए आज बारिस हो रही है तून्टी वान का पहला बारिस यह बैंगलोर में नईया साल का नईया बारिस फास्ट टाइम नीवर में कि पहला बारिस यह कि लाउंच हो चुका है लाउंच उने बाद हुई बर्तोन और किचन पूरी तरह से क्लीन है तो सुबह से उटके काम पर लग जाओ में जैसा जैसे दो हाथ नहीं चार हाथ हो गए काम करते करते ना दूहाथ चार हाथ बन जाएगे जल्दी जल्दी करना तो पड़ेगा सबकी घर में तो होता है ऐसा तो चलिए वीडियो कहीं पर एंड करते हैं वीडियो को फूल आज करिए लाइक कमेंट से यार सब्सक्राइब करना ना भूलिए थैंक यू